हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। Maths की आज की क्लास में हम कोण और कोण के प्रकार पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले ज्योमेट्री का फर्स्ट टॉपिक मैंने करवा दिया था, बिंदु रेखा वक्र रेखाखंड। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए कोण से स्टार्ट करते हैं। किसी एक ही बिंदु से खींची गई दो किरणों के बीच की बनी आकृति कोण कहलाती है। ठीक है, कोण क्या होता है? दो किरणें हैं हमारे पास, एक ए बी रही, ठीक है, ए बी मानो या फिर इसको किसी और नाम दे दो, एम एन मान लो, ठीक है, और एक किरण ये रही, इसको ओ नाम दे दिया। तो इनके बीच जो आकृति बनी है यही आकृति क्या कहलाएगी? कोण। ठीक है, जैसे यहाँ बना हुआ है, ये जो आकृति बनी है कोण बना हुआ है, या ये जो इसका ओ पॉइंट है ये शीर्ष है और ये इसकी जो है ये भुजाएं हैं। ठीक है, आप कोण को लिखते कैसे? तो कोण को ऐसे समझिए, अगर मैंने ऐसे कोई आकृति बना दी पी क्यू आर, ठीक है, तो अब इसको लिखेंगे कैसे? तो कोण को जब भी हम लिखते हैं तो जो कोण जिस पॉइंट पे बन रहा होता है उसको हमेशा बीच में लिखना होता है। जैसे यहाँ पर अगर हमें लिखना होगा तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पी से चलेंगे, पी फिर क्यू फिर आर, तो एंगल का निशान बनाएंगे पी क्यू आर। ठीक है, इस तरीके से कोण लिखा जाता है अगर हमें प्रदर्शित करना है। या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं कि आर की साइड से चले, हम किधर से भी चले, लेकिन हमें जहाँ एंगल बन रहा है वो वाला पॉइंट हमें बीच में रखना होगा। अगर हम इधर से चलेंगे तो क्या बनेगा, आर क्यू पी। ठीक है, ऐसे ही मान लीजिए ये जो डायग्राम में दिया था आपको, इसका कैसे लिखेंगे, तो देखिए इधर से चलिए ए ओ बी, तो एंगल ए ओ बी। ठीक है, बी से चलेंगे अगर हम तो ई बन जाएगा बी ओ ए। किसी भी एक तरीके से आप लिख सकते हैं, पर इस चीज़ का ध्यान रखिए जिस पे एंगल बन रहा है, जो जहाँ पे ये जिस उस पे पॉइंट पे बन रहा है कोण, उसको हमें बीच में रखना है, यानी कि ओ को। ठीक है, इस तरीके से एंगल लिखा जाता है। जो इसका मात्रक होता है, इसका मात्रक डिग्री और रेडियन होता है। ये हमने फिजिक्स में पढ़ा भी था, कोण का मात्रक क्या होता है, रेडियन। और यहाँ पर आपको जितने भी मिलेंगे वो डिग्री में मिलेंगे। ठीक है, डिग्री का साइन कैसे लगाते हैं, जैसे मान लीजिए नब्बे डिग्री लिखना है तो नब्बे अंश, ऊपर एक छोटी सी बिंदी लगाई जाती है। ठीक है, सत्तर अंश, तीस अंश, तो इस तरीके से ऊपर एक छोटी सी बिंदी लगाई जाएगी। नेक्स्ट है कोण के प्रकार। तो कोण में सबसे पहला प्रकार है आपका शून्य कोण। ठीक है, जीरो एंगल बोलते हैं इसको। तो शून्य कोण में क्या होता है, जब दो रेखाओं के बीच का कोण क्या हो, शून्य, यानी कि एक रेखा के ऊपर ही दूसरी रेखा खींच दी जाए। सी डी भी यही है, जैसे मान लीजिए ए बी थी और ए बी के ऊपर हमने क्या खींच दी, सी और डी। ठीक है, हमने यहीं तक खींची है मान लो। ठीक है, तो एक के ऊपर दूसरी हो जाएगी ना, तो इन दोनों में के बीच में कौन सा एंगल बनेगा, जीरो डिग्री का एंगल बनेगा। ठीक है, तो वो आपका शून्य कोण कहलाएगा। ठीक, शून्य कोण में जो एंगल बनेगा जीरो का ही बनेगा और कोई एंगल नहीं बन सकता। ठीक है, वो शून्य कोण होगा। इसमें होता क्या है, जब एक के ऊपर दूसरी रेखा खिंच जाती है तो होता क्या है, इन दोनों रेखाओं को हम क्या बोलते हैं, संपाती रेखाएं। ठीक है।
नेक्स्ट है आपका न्यून कोण। तो न्यून कोण और समकोण अब यहाँ से आपके स्टार्ट हो जाएँगे। इन सबको आप एक साथ अपनी कॉपी पे लिख लीजिएगा और इनका चार्ट वगैरह बना के देख लेना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो न्यून कोण में क्या होता है, यहाँ मैंने लिखा है ज़ीरो से नब्बे, यानी इसका मतलब यह हुआ कि ज़ीरो से नब्बे के बीच में होगा, ठीक है। कहने का मतलब ये हुआ कि मान ज़ीरो तो नहीं होगा, क्योंकि ज़ीरो तो शून्य कोण का हो गया, ठीक है, और नब्बे भी नहीं होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एक से स्टार्ट हो गया आपका कहाँ तक का Angle होगा, एटी नाइन डिग्री तक, ठीक है। एक से लेके एटी नाइन डिग्री तक जितने भी आएँगे ना नंबर, वो सारे आपका क्या कहलाएँगे, न्यून कोण कहलाएँगे, ठीक है। अब न्यून कोण की आकृति कैसे बनती है उसको देखिए। तो ऐसा कोण जो शून्य से बड़ा होता है, यानी कि शून्य से बड़ा हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कितना भी हो सकता है, और नब्बे से छोटा हो यानी कि नवासी अठासी इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो वो आपका न्यून कोण कहलाएगा। इसकी आकृति सदैव ऐसी ही बनेगी, ठीक है, ऐसी, या फिर आप मान लो ऐसी भी बन सकती है, ठीक है। नब्बे की आकृति कैसे, नब्बे अंश ऐसे बनता है ना, तो नब्बे से ही कम बनेगी, यानी कि इधर को ही बनेगी आपकी आकृति है, ठीक है। तो वो आपका न्यून कोण होगा। हमेशा आकृति आपको ऐसे ऐसे देखने को मिलेंगी, ठीक है। समकोण क्या होता है, तो समकोण वह कोण होता है जो नब्बे अंश होता है, ठीक है। समकोण की माप क्या होती है, नब्बे ही होती है माप, ठीक है। तो इसमें जो किरणें होती हैं वो नब्बे अंश पे जुड़ी होंगी, आपकी मिली होंगी, और ये जो Angle बनता है वो कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है। नब्बे अंश यहाँ पर आपका बनेगा, ठीक है। अब आते हैं अधिक कोण पर। तो अधिक कोण क्या होता है, अधिक कोण में आपका वही है नब्बे से एक सौ अस्सी मिलेगा, लेकिन क्या है नब्बे से छोटा होगा और एक सौ अस्सी से क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना, नब्बे से तो वो छोटा होता है और एक सौ अस्सी अंश से क्या होता है। नेक्स्ट है न्यून कोण। तो न्यून कोण क्या होता है, वह कोण जो शून्य से बड़ा हो और नब्बे से क्या हो, छोटा, यानी कि शून्य से आपका होगा बड़ा और नब्बे से होगा छोटा, ठीक है। शून्य से बड़ा और नब्बे से छोटा, तो इसमें आपके कौन कौन से Angle आ जाएँगे, एक डिग्री से लेके आपका नवासी तक, यानी कि एक से स्टार्टिंग हो जाएगी और नवासी पे एंड होगा। नवासी भी क्या है आपका न्यून कोण है। क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, क्वेश्चन ऐसे देता है कि सेवेंटी एट डिग्री कौन सा कोण है आपका, तो आप समझ गए ना, जीरो से बड़ा है और नब्बे से छोटा है, तो कौन सा कोण होगा, ये न्यून कोण होगा, ठीक है। इसकी आकृति कैसे बनती है, तो इसकी आकृति कुछ इस तरीके से बनती है, ठीक है। ये आपके न्यून कोण की आकृतियाँ हैं, ठीक है। ये सारे क्या है आपके न्यून कोण जो मैंने बनाए हैं अभी, ठीक है। अब आते हैं समकोण पे। देखिए एग्जाम्पल भी 85 डिग्री, 60, 70 डिग्री, 30 डिग्री, ये सब क्या है आपके न्यून कोण है। वहाँ पर आपको कोड लिख के दिया जाता है, ठीक है। और ये पूछता है कि ये जो कोड है वो कैसा है, न्यून कोण है, शून्य कोण है, अधिक कोण है, बृहत कोण है, कैसा कोण है, तो वहाँ पर आपको ये बताना होगा, ठीक है। फिर आता है आपका समकोण। तो समकोण क्या होता है, वह Angle, मतलब जब दो किरणों के मध्य या रेखाओं के मध्य आपका कौन सा बनेगा, नब्बे अंश का Angle, ठीक है।
तो वो आपका क्या कहलाएगा? समकोण कहलाएगा। इसमें आकृति आपकी कैसी बनेगी? ऐसी बनेगी, ठीक है। अब इसमें एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें सिर्फ एक ही एग्जाम्पल है आपका जो है नब्बे डिग्री, इसके अलावा और कोई एग्जाम्पल नहीं होगा, ठीक है। इक्यानवे कर दिया तो वो आपका अलग चला जाएगा और नवासी कर दिया तो वो आपका न्यून कोण में आ जाएगा, नवासी मतलब एटी नाइन, ठीक है। और इक्यानवे यानी कि नाइन्टी वन तो वो अलग चला जाएगा। जैसे शून्य में क्या था, शून्य कोण में सिर्फ शून्य वाला ही आएगा, जीरो, जीरो डिग्री वाला, और सम कोण में यानी राइट एंगल में सिर्फ नब्बे डिग्री वाला ही आएगा, उसके अलावा कोई भी नहीं आएगा। तो कंफ्यूज मत होना यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अधिक कोण। तो ऐसा कोण जो नब्बे से आपका क्या होता है, बड़ा होता है, और एक सौ अस्सी से क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। नब्बे से बड़ा होगा, एक सौ अस्सी से छोटा होगा, यानी कि इक्यानवे वाला किसमें आ जाएगा, अधिक कोण में आ जाएगा। और इधर हम देखें तो वन सेवेंटी नाइन डिग्री वाला किसमें आ जाएगा, अधिक कोण में आ जाएगा। समझ गए आप ये बात? तो सेम वही है प्रोसेस, आपको यहाँ पे कोई भी एंगल दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि कौन सा एंगल है आपका, क्वेश्चन यही ऐसे ही आता है, ठीक है। तो देखिए सेवेंटी नाइन किसमें आएगा, अधिक कोण में आपका आएगा, ठीक है। एक मैं आपको दे रही हूँ, आप बताइए किसमें आएगा, वन वन एट, ठीक है। तो ये भी आपका किसमें, अधिक कोण में आना है, नब्बे से बड़ा, एक सौ अस्सी से छोटा है। एग्जाम्पल एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस डिग्री, नाइन्टी नाइन डिग्री, एक सौ सत्तर डिग्री, ये सारे आपके क्या हो गए, सारे आपके अधिक कोण हो गए, ठीक है। चलिए अब अधिक कोण की आकृति देख लीजिए। अधिक कोण की आकृति कैसे बनेगी, तो अधिक कोण कुछ ऐसे बनेगा। देखिए नब्बे अंश का तो ऐसे बनता था ना आपका, और आपका जो एक सौ अस्सी अंश का बनता है वो एक सौ अस्सी अंश का ऐसे बनता है, ठीक है। तो अब देखिए अब आपको जो अधिक कोण की आकृति बनेगी वो कैसी बनेगी, अधिक कोण की आकृति ऐसी ऐसी जाएगी, ठीक है, जो मैं ब्लू से ड्रॉ कर रही हूँ, ठीक है। तो अधिक कोण की जो आकृतियाँ आपकी बननी है, ये ब्लू वाली जो लाइन आपको दिख रही है कुछ ऐसी बनेगी, यानी कि जो अधिक कोण बनेगा वो इस तरीके से आपका बनेगा, ठीक है। ये जितने भी मैं कोण बना रही हूँ ये सारे अधिक कोण हैं, देखिए इस तरीके से, ठीक है, ये आपके अधिक कोण होते हैं। अब आइए आगे नेक्स्ट सरल कोण पर। सरल कोण आपका क्या होता है कि जो किरणें हैं इनके बीच कौन सा एंगल बनना चाहिए, 180 डिग्री का। जैसे मैंने एक ये खींच दी और एक ये खींच दी, तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा ये क्या होगा, 180 डिग्री का होगा, ठीक है। 180 डिग्री ही होगा, इससे कम इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। ये सिर्फ 180 अंश वाले कोण को ही हम ऋजु कोण या सरल कोण बोलेंगे, ठीक है। स्ट्रेट एंगल सिर्फ 180 अंश वाला होगा। जैसे शून्य कोण में सिर्फ शून्य वाला होता था, समकोण में सिर्फ 90 वाला होता था, और सरल कोण में आपका सिर्फ क्या होगा, 180 अंश वाला होगा, ठीक है। और इन दोनों के बीच वाला आपका न्यून कोण होता था, 90 और 180 अंश के बीच वाला क्या होता था, अधिक कोण होता था, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम बृहत कोण पे। तो बृहत कोण क्या होगा, अब ये चला जाएगा 180 से बड़ा और 360 डिग्री से छोटा, ठीक है। तो 180 से बड़े वाले सारे आपके क्या होंगे, बृहत कोण होंगे। इसको देखिए हिंदी में इसके कई सारे नाम होते हैं, तो हिंदी में और नाम देख लीजिए, प्रतिवर्ती कोण बोलते हैं इसको और पुनर्युक्त कोण बोलते हैं, ठीक है। तो जो भी आपका तीनों में से कोई एक नाम दे दिया जाए आपको वही नाम लिख देना है।
तो ऐसा कोण जो 180 अंश से बड़ा हो परंतु 360 से छोटा हो वो आपका कहलाता है बृहत कोण। आपका बृहत कोण एग्जाम में पूछा भी गया था, कोई भी आपको एंगल लिख के दे देता है। 270 क्या है, बृहत है या अधिक है या कौन सा है, तो क्या है, बृहत है, ठीक है। इतना याद रखना है कि 180 से बड़ा होगा मान, 360 से क्या होगा, छोटा होगा, तो वो क्या कहलाएगा, बृहत कोण कहलाएगा। नेक्स्ट है आपका संपूर्ण कोण यानी संपूर्ण कोण, ठीक है। तो संपूर्ण कोण में क्या होता है कि जब दो किरणों के या दो रेखाओं के बीच आपका जो एंगल है वो कितना का होगा, 360 का। तो अब इसको समझिए, अभी आपने जो शून्य कोण पढ़ा था ना वैसे ही है ये। अगर इस रेखा के ऊपर हम एक और रेखा खींच दें तो देखिए जो इनका अंदर से कोण बनेगा वो तो बनेगा कितने का, ज़ीरो डिग्री का। अगर हम इनका बाह्य कोण देखेंगे तो ये कोण जो बनेगा वो बनेगा 360 का, ठीक है। ये कोण बनेगा 360 का। तो ये वाला जो कोण होगा बाहर वाला, ये कहलाएगा क्या, संपूर्ण एंगल, कंप्लीट एंगल, ठीक है। तो इस तरीके से आपके ये कोण थे। अब एक बार इनको फिर से समझ लेते हैं हम कि कैसे थे। ज़ीरो एंगल था आपका, फिर था 90 जो हम मिड पॉइंट बता रहे, फिर 180 और फिर था आपका 360, ठीक है। ज़ीरो वाला था आपका शून्य कोण, नब्बे वाला था सम कोण, 180 वाला था सरल कोण या ऋजु कोण, और 360 वाला क्या था, कंप्लीट एंगल या फिर संपूर्ण कोण, ठीक है। अब आइए इनके बीच वालों पर, तो ज़ीरो से नब्बे के बीच वाला क्या था, न्यून कोण था, ठीक है। नब्बे से 180 के बीच वाला क्या था आपका, अधिक कोण था, ठीक है। और 180 से 360 के बीच वाला क्या था आपका, बृहत कोण था, ठीक है। तो अपनी नोटबुक पे इस तरीके से इनके लिखिए, इनके बीच के जितने भी मान होंगे आपके वो सारे कहलाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन इसी तरीके से पूछेगा, बार बार आपके मन में आ रहा हो क्वेश्चन कैसे पूछेगा, तो क्वेश्चन बस ऐसे ही आएगा, आपको लिख के दे दिया जाएगा कोई भी एक एंगल और पूछेगा कि ये कौन से कोण में आएगा। देखिए मैंने इस तरीके से इसको चार्ट पे एक साथ लिख दिया है, अब इसको एक साथ भी देख लो आप। अगर आपको इस तरीके से बना के भी दे देना मान, तब भी आपको समझ जाना है कि कौन सा बना हुआ है। देखिए ये वाला जो साइन होता है, जिधर मुंह खुला होता है उधर क्या होता है, मान बड़ा होता है, जिधर मुंह बंद होता है उधर मान होता है छोटा, ठीक है। तो शून्य कोण तो शून्य समझ में आया, न्यून कोण में क्या है, शून्य से बड़ा, तो एक्स जो यहाँ पे है ना, एक्स कोण को दर्शा रहा है, ठीक है। तीनों जगह एक्स क्या है, कोण को दर्शाएगा, ठीक है। तो जो यहाँ पर एक्स का मान देखिए, मुंह एक्स की तरफ खुला है तो एक्स यहाँ पे ज़ीरो से बड़ा है, और नब्बे की तरफ से अगर हम देखें तो मुंह बंद है ना एक्स की तरफ, तो नब्बे से क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो साठ, पैंतालीस, अस्सी कोई भी आपका आ जाए वो आपका न्यून कोण होगा। समकोण में क्या होगा, समकोण में आपका नब्बे वाला सीधे सीधे आ रहा, अधिक कोण में नब्बे से बड़ा, एक सौ अस्सी से छोटा, इस तरीके से। सरल में क्या है, एक सौ अस्सी है खुद ही होगा, ठीक है। बृहत में क्या होता है, एक सौ अस्सी से बड़ा, तीन सौ साठ से छोटा, जैसे दो सौ सत्तर, तीन सौ पचास, साढ़े तीन, वो सॉरी तीन सौ सत्तर, कुछ भी आपका आ जाए, तीन सौ सत्तर नहीं सॉरी तीन सौ साठ तो आपका लास्ट ही है, तीन सौ चालीस आ जाए, तीन सौ पैंतालीस आ जाए, कुछ भी आ जाए आपका, तो वो आपका हो जाएगा, या कहते हैं प्रतिवर्ती कोण या फिर बृहत कोण। और संपूर्ण कोण में आपका आ जाता है तीन सौ साठ वाला।
नेक्स्ट आपका सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, देखो डीएलएड में बहुत ज़्यादा डीप में नहीं है, ठीक है, एकांतर ये सब नहीं है डीएलएड में, तो इसलिए मैंने इसको छुड़वा दिया है। बा-, बाकी तो जब आपका नेक्स्ट सेमेस्टर देखिए है क्या आपका मैथ कुछ इस तरीके से बनाई गई है कि है तो स्टार्टिंग से ही सब कुछ, लेकिन क्या है थोड़ा थोड़ा पार्ट है। अब सेकेंड में आके वो चीज़ें जो छोटी हुई हैं वो जुड़ जाएंगी, थर्ड में आके और जुड़ जाएगा, ठीक है, फोर्थ में आके और जुड़ जाएगा। तो इस तरीके से सिलेबस आपका बनाया गया है, ठीक है। तो ये जो दो पॉइंट है ये मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे थे, तो इसलिए मैं आपको ये करवा दे रही हूँ। कोण के युग में एक है कोटि पूरक कोण जिसको पूरक कोण बोलते हैं, और एक है समपूरक कोण, ठीक है। तो इन दो से क्वेश्चन आ जाता है। अब ये होते क्या है, ठीक है, कोटि पूरक और संपूरक में क्या है, आपके दो Angle होंगे, ठीक है, दो Angle वो भी जोड़ पर आधारित होंगे, ठीक। तो ऐसे दो कोण जिनका योग नब्बे अंश निकलेगा वो कोटि पूरक कहलाएंगे, और ऐसे दो कोण जिनका योग आपका एक सौ अस्सी अंश निकलेगा वो दो कोण आपस में संपूरक कोण कहलाएंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने एक कोण ले लिया पैंतालीस और दूसरा भी ले लिया क्या पैंतालीस, तो ये दोनों कोण मिलके कितना योग बनाएंगे, नब्बे बनाएंगे ना, तो ये क्या कहलाएंगे आपस में, ये पूरक हैं, ठीक है। ऐसे ही जैसे एक ले लिया मैंने, अ, तीस अंश, दूसरा क्या है साठ अंश, अगर इनको जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा नब्बे हो जाएगा, तो ये क्या है आपस में कोटि पूरक है, ठीक है। एक ले लिया सत्तर और एक ले लिया बीस, तो ये क्या है आपस में कोटि पूरक हैं, ठीक है। अगर हम इन्हें x की फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे हो जाएगा, एक हो जाएगा x डिग्री और दूसरा हो जाएगा हमारा नाइन्टी माइनस एक्स, ठीक है। यहाँ पे कॉमा लगाइए, नाइन्टी माइनस एक्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, अ, कोटि पूरक की बात। अगर हम संपूरक की बात करें तो इसमें क्या है, ऐसे दो जिनका योग एक सौ अस्सी अंश होगा, जैसे एक सौ बीस और साठ हो गया, सौ और अस्सी ले लो आप, इनको भी जोड़ने पे क्या निकलेगा आपका एक सौ अस्सी। तो ये दोनों, ये सौ वाला और अस्सी वाला, ये दोनों आपस में क्या है संपूरक है, ठीक है। तो संपूरक में क्या होता है, याद रखना है कि कोण एक सौ अस्सी। अब आप ये कहेंगे कि हम तो भूल जाएंगे मैम कि संपूरक एक सौ अस्सी अंश का है कि कोटि पूरक एक सौ अस्सी अंश का है, तो याद रखिए आपका संपूरक क्या है, बड़ा शब्द है संपूरक, ठीक है, और पूरक क्या है, छोटा शब्द है। तो पूरक छोटे वाले में क्या आएगा, छोटा वाला आ जाएगा नब्बे वाला, और संपूरक बड़ा है ना तो इसमें क्या आएगा एक सौ अस्सी वाला आ जाएगा, ठीक है। अब इंग्लिश में अगर आपको याद करना है कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री, तो इसमें क्या है, सी नंबर पहले आता है ना, देखिए इधर सी पहले आता है ए बी सी डी के हिसाब से, और एस बाद में आता है, और नब्बे से अगर हम देखें तो नब्बे पहले आता है और एक सौ अस्सी अंश बाद में आता है, तो इसलिए सी वाला पहला वाला पहले वाले के साथ जाएगा और लास्ट वाला लास्ट वाले के साथ जाएगा। इस तरीके से ट्रिक से याद कर लीजिए, ठीक है, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे याद कर लीजिए, ठीक है। आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम त्रिभुज आयत वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है।
और बाकी सिलेबस आपका कुछ ज़्यादा बचा नहीं है इसमें, परिमिति बचा है चैप्टर एक और आपका ख़त्म ही है सिलेबस, ठीक है। जितना भी हो गया है बस आप उसको रिवीजन करते रहिए बुक से, या फिर आप और भी यूट्यूब चैनल या जो भी आप देखते हो वहाँ पर अगर आपको एक्सरसाइज मिल रही है, या फिर आप गूगल से एक्सरसाइज डाउनलोड कर लीजिए अपनी। और वैसे तो पीडीएफ मैंने डाल दी थी बुक की, उसमें भी क्वेश्चन होंगे आपके, वहाँ से भी आप कर लीजिए, ठीक है। जितनी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं, मॉडल्स लिए होंगे आपने पवन राजन के जो भी आपने लिया है, तो उसमें भी आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे काफ़ी सारे, तो आप उनसे क्वेश्चन को सॉल्व करते रहिए, अपनी प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। मैथ्स जो है आपका प्रैक्टिस पर ही डिपेंड है, तो प्रैक्टिस बंद ना करिए, ठीक है। जल्दी ही आपका सिलेबस हो जाएगा। Thanks for watching and please subscribe my channel. Bye bye, take care.